Yes, so hello everyone, Hitesh here. Today we're gonna talk about a web series called Squid Game. आज हम इसके सीजन वन एंड एपिसोड 9 या फिर कह सकते हैं कि इसके फिनाले के बारे में बात करेंगे। और पर्सनली कहूं तो आज मुझे आपको इस शानदार वेब सीरीज के साथ में अलविदा करना पड़ेगा, क्योंकि ये इस सीजन वन का लास्ट एपिसोड है। और इस एपिसोड की शुरुआत करने से पहले एज ऑलवेज अगर आपने मेरे एक से लेकर आठ तक के सभी पार्ट्स को नहीं देखा तो आपको उन सभी वीडियोस का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से भी जाकर उन वीडियोस का चेकआउट कर सकते हैं। और लास्ट वीडियोस में जिन लोगों ने भी कमेंट्स किया है, आई होप कि आप सभी को हार्ट्स मिल चुके होंगे। और जिन लोगों को नहीं पता तो बता देता हूं कि आजकल मैं करीब डेली पांच से छह हजार कमेंटर्स को हार्ट दे रहा हूं। जिनको मिल गए हैं उन्होंने तो मुझे इंस्टा पर स्टोरी में टैग भी किया है, और जिनको नहीं मिले हैं अभी तक तो इस वीडियो के comment सेक्शन में एक अच्छा सा comment और साथ ही दूसरे वीडियोस के नीचे भी comment जरूर कीजिएगा। आप सभी को भी मेरी तरफ से हार्ट जरूर मिलेगा। जब मैं भी एक आपकी तरह ऑडियंस हुआ करता था तो लोगों के वीडियोस के नीचे comment किया करता था, और जब मुझे कोई हार्ट मिलता था तो पर्सनली काफी ज्यादा खुशी होती थी। तो वही खुशी मैं आपके चेहरों पर भी देखना चाहता हूँ, इसलिए don't forget to comment on this video and my another videos also. So now without wasting time चलिए आते हैं इस कहानी की मेन स्टोरी लाइन की तरफ, जिसकी शुरुआत में हम देख पाते हैं सियोंग और साथ ही सांगू को, जो कि आपस में बचपन के काफी अच्छे दोस्त हुआ करते थे और अब इन्हें फाइनल गेम के लिए रेडी किया जा रहा होता है। जहां पर दरवाजा खुलने के बाद में हम उसी मैदान को देख पाते हैं जहां पर इन सभी चार सौ छप्पन प्लेयर्स ने अपना फर्स्ट गेम यानी कि रेड लाइट ग्रीन लाइट खेला था, और आज जो कि इनका फाइनल गेम होने वाला है वो कोई और नहीं बल्कि बचपन में खेला गया वही Squid Game ही होता है। इस गेम के रेफरेंस के लिए मैं आपको पहले एपिसोड के कुछ क्लिप्स दिखा देता हूं ताकि आपको इस गेम से रिलेटेड जो भी डाउट्स हो वो थोड़ी बहुत तो क्लियर हो ही जाए। बेसिकली Squid Game कोरिया में खेला जाने वाला एक खेल है और इसे स्क्विड इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसके शेप्स भी स्क्विड के जैसे ही होते हैं, कुछ सर्कल, कुछ रेक्टेंगल और साथ ही कुछ ट्रायंगल। इस खेल के अंदर दो पार्टीज होती है, डिफेंस और ऑफेंस, जहां पर डिफेंस वाला लाइन के अंदर घूमता है और ऑफेंस वाला लाइन के बाहर, लेकिन कैसे भी करके नजर चुराकर ऑफेंस वाला लाइन के अंदर भी आ सकता है। इनका फाइनल टास्क होता है कि इनको स्क्विड के अंदर बने एक सर्कल में पहुंचना होता है, जहां पर पहुंचने से पहले डिफेंस वाली टीम इन्हें रोकने की कोशिश भी करती है। अगर ऑफेंस की टीम में से कोई भी एक लड़का अगर सर्कल में पहले पहुंच जाता है तो उनकी टीम जीत जाती है। जहां एक तरफ तो ये दोनों ग्राउंड में Squid Game की शुरुआत कर चुके होते हैं, वहीं ऊपर से सारे वीआईपीज इन दोनों पर ही नजर रख रखे होते हैं। इन सभी के बीच में आपस में शर्तें लगी होती है कि इन दोनों में से कौन जीतेगा। कुछ तो सांगू के साथ में होते हैं, वहीं पर कुछ सियोंग के साथ में भी होते हैं। गेम के रूल्स बिल्कुल साफ थे, जो भी इस गेम को जीतेगा उसे मिलेगा एक बहुत ही बड़ा प्राइज मनी, मगर जो हारेगा यानी कि उसे अपनी जान देनी पड़ेगी। इसका मतलब ये था कि दोनों को आपस में जीतने के लिए एक दूसरे की जान तो लेनी ही पड़ेगी।
जहां पर अब देखते ही देखते गेम के अंदर अब इन दोनों की काफी बड़ी लड़ाई हो जाती है और इनके पास में जो चाकू पड़ा था ये दोनों ही अब एक दूसरे पर वार कर देते हैं। अब हालांकि सांगू उससे ज्यादा ताकतवर था, इसलिए हमें ऐसा लगता है कि वो लड़ाई को जीत रहा है, मगर सियोंग के मन में ये गुस्सा भरा था कि उसने सिबियोक को जान से क्यों मारा और कुछ ऐसे लोग जो कि गेम में आगे बढ़ सकते थे उन्हें भी सांगू ने जान से मरवा दिया। इसलिए वो जुनून, वो खौफ, वो गुस्सा सियोंग पर हावी हो जाता है और वो सांगू को वहीं पर मात दे देता है। इस वक्त तक सांगू जमीन पर पड़ा होता है और सियोंग चाकू लेकर उसे जस्ट मारने ही वाला होता है। देखा जाए तो व्यूअर्स के सामने अब सियोंग जीत चुका होता है इस गेम को, मगर फिर भी सियोंग बीच में गेम को रोककर सभी वीआईपीज और फ्रंटमैन को ये कहता है कि हम दोनों अपनी आपसी सहमति के साथ में अगर इस गेम को रुकवाना चाहते हैं तो ये गेम यहीं पर रुक जाएगा। वेल, इस बात को सुनकर वीआईपीज काफी ज्यादा शॉक हो जाते हैं क्योंकि उन्हें तो ये लग रहा था कि हमारे सामने जस्ट एक फाइनलिस्ट आने वाला है जो कि एक बड़ी धनराशि का हकदार होगा और आखिर ये इस गेम को रुकवाना क्यों चाहता है। सियोंग यहाँ पर सांगू से कहता है कि याद है तुम्हें हम बचपन में किस तरीके से Squid Game खेला करते थे और खेलने के बाद जब थक जाया करते थे तो हमारी मॉम हमें खाने के लिए बुलाया करती थी। वो दिन वापस से आ सकते हैं सांगू, क्यों ना हम दोनों ही हमारी मेजोरिटी के साथ में इस गेम को यहीं पर रुकवा दें। हालांकि हमें मिलेगा तो कुछ नहीं, मगर मैं अपने दोस्त को वापस से घर तो लेकर जा पाऊंगा, क्योंकि अब इस वक्त तक सांगू को भी ये लग रहा था कि जीते हुए पैसों का वो क्या करेगा, क्योंकि ये पैसे तो उसने लोगों को मारकर कमाए हैं, इसीलिए वो इस पैसों को छोड़कर अपने दोस्त को अपने साथ ले जाने के बारे में सोच रहा होता है। जिसके बाद में सियोंग वापस से सांगू के पास में आता है और कहता है कि तुम मुझे अपना वोट दोगे, मगर सांगू तो वोट देने की बजाय खुद ही उस चाकू को अपनी गर्दन पर घुमाकर अपने आप की जान दे देता है, क्योंकि सांगू जानता था कि जब तक इस गेम में कोई मरेगा नहीं तब तक विनिंग प्राइस किसी विनर को मिलेगा नहीं, और अब इतनी दूर आकर इस प्राइज मनी को छोड़ना बेवकूफी ही कहलाएगी। जहां पर इस वक्त अब इस पूरे गेम का लास्ट कंटेंडर बचा होता है सियोंग गी हुन, और टोटल प्राइज मनी यानी कि 45 बिलियन 600 मिलियन वो जो स्पिगी बैंक में भरे पड़े थे उसे भी अब नीचे उतार दिया जाता है। जिसके बाद में एक सीन शिफ्ट होता है कार में, जहां पर हम फ्रंटमैन और साथ ही सियोंग को देख पाते हैं। इस वक्त सियोंग की आंखों पर पट्टी बंधी होती है और फ्रंटमैन ने मास्क भी हटा रखा होता है, जहां पर वो उसे कॉन्ग्रेचुलेट करता है और कहता है कि इस गेम को जीत कर तुमने एक नया मुकाम हासिल किया है। तो सियोंग उससे कहता है कि क्या अगर मेरी जगह तुम होते तो क्या तुम भी ये सब कुछ करते? लेकिन हम व्यूअर्स को तो ऑलरेडी पता है कि हांग वही शख्स था जिसने 2016 में Squid Game का ये खेल जीता था। वेल, यहाँ पर फ्रंटमैन उसे वहीं पर रोड पर पटक कर चला जाता है, जहां पर हम देख पाते हैं कि सियोंग के मुंह में क्रेडिट कार्ड पड़ा होता है। उसके पास में घर जाने के पैसे नहीं होते हैं, इसलिए वो सोचता है कि अपने अकाउंट से दस हजार वॉन निकाल ले। यहाँ पर हम देख पाते हैं कि उसके एटीएम का नंबर भी 0456 ही होता है और जब वो अपने अकाउंट से दस हजार वॉन निकालता है तो बाकी राशि बचती है टोटल 45 बिलियन 599 मिलियन 990 थाउजेंड वॉन। हालांकि इतना पैसा आ जाने के बावजूद भी सियोंग काफी ज्यादा सैड होता है, क्योंकि ये पैसा तो उसने अपने दोस्तों को खोकर पाया है। वो इस वक्त पूरी तरीके से टूट चुका होता है और अब देखा जाए तो उसे इन पैसों से भी कोई मतलब नहीं होता। तभी वहां पर रास्ते में सांगू की मॉम उसे आकर रोकती है और कहती है कि क्या तुम्हें मेरी बेटी के बारे में कुछ पता चला या फिर उसका कोई कॉल वगैरह आया, क्योंकि तुम तो उसके दोस्त हो, वो तो हर वक्त तुमसे बात किया ही करता रहता था और साथ ही तुम्हारी मॉम भी काफी दिनों से काम पर नहीं आई है, मुझे तो लग रहा है कि शायद वो बीमार है। पर सांगू उसकी किसी बात का जवाब नहीं दे पाता। वहीं पर सांगू की मॉम उसे कुछ मछली खाने के लिए देती है और कहती है कि घर पर जाकर मॉम के साथ में खा लेना। सियोंग उस बैंक से निकाले दस हजार में से कुछ वॉन उन्हें देने लगता है, मगर आंटी कहती है कि नहीं बेटा, तुम्हें इन पैसों की ज्यादा जरूरत है, इन पैसों को तुम रख लो। वेल ये सीन देखकर मैं काफी ज्यादा सैड हो चुका था, क्योंकि वो शख्स जो कि अभी करोड़पति अरबपति बन चुका है, मात्र चंद पैसों की मछली जो कि सामने वाली उसे फ्री दे रही है और कह रही है कि बेटा तुम ये रख लो, इन पैसों की तुम्हें ज्यादा जरूरत है। इस सीन से मैं काफी ज्यादा रिलेट कर पाया था। वेल आप इस सीरीज से कितना ज्यादा रिलेट कर पाए हैं मुझे comment सेक्शन में एक जरूर comment कीजिएगा। जहां पर अब सीन शिफ्ट होता है सियोंग के घर पर और वो आकर जब अपनी मॉम को बुलाता है कि मॉम आप कहाँ पर है, मैं घर पर आ चुका हूँ, मगर जवाब में कोई आवाज नहीं आती। वो पूरे घर को छानने लगता है, हर कमरे में जाता है और तब उसे दिखता है कि उसकी मॉम जो कि जमीन पर गिरी पड़ी है, तो उसे लगता है कि शायद मॉम सो रही होगी, पर पास जाकर चेक करने पर उसे पता चलता है कि उनकी डेथ तो कुछ दिनों पहले ही हो चुकी है और उनकी बॉडी यहाँ पर कई दिनों से पड़ी है। एक टूटा हुआ इंसान और ज्यादा टूट जाता है, जहां पर अब रोते हुए सियोंग अपनी मॉम के पास में ही सो जाता है। वहीं पर अब सीन शिफ्ट होता है इस कहानी में एक साल आगे, जहां पर हम देख पाते हैं कि सियोंग की हालत अब और भी ज्यादा खराब हो चुकी है। लंबे बाल, लंबी दाढ़ी, फटे हाल कपड़े और साथ ही पहले की तरह ट्रेनों में घूमना फिरना। इसका मतलब साफ था कि पिछले एक सालों में सियोंग ने अपनी जीती हुई धनराशि में से एक वॉन का भी यूज नहीं किया। इस पूरे एक साल में उसने जितना भी कुछ कमाया या फिर अपनी लाइफ को जिया, वो सब उसने खुद के बलबूते पर कमाकर अपनी लाइफ को स्पेंड किया। वहीं पर हम देख पाते हैं कि जिस सफर को सियोंग तय कर रहा था वो एक बैंक इन्वेस्टर का घर होता है, जहां पर वो बैंक इन्वेस्टर सियोंग से कहता है कि सर आप यहाँ पर आए हैं, हम आपके काफी शुक्रगुजार हैं। वेल अगर आप चाहते तो हम गाड़ी आपके घर पर भी भिजवा सकते थे, मगर सियोंग को तो उसकी बातों में कुछ इंटरेस्ट ही नहीं था। वो इन्वेस्टर कहता है कि सर आपने हमारे बैंक में इतने सारे रुपए जमा करवाए हैं, वेल मेरे पास में कुछ स्कीम्स भी अगर आप चाहें तो उनमें अपना पैसा डाल सकते हैं। लेकिन अब जैसा कि सियोंग को तो पैसों से कुछ मतलब ही नहीं होता, इसलिए वो उसकी किसी बात का रिप्लाई नहीं करता और वहां से जाने लगता है। मगर जाते वक्त वो उस इन्वेस्टर को कहता है कि क्या मुझे दस हजार वॉन मिल सकते हैं उधार। इन्वेस्टर ये सोचकर हैरान हो जाता है कि इतना अरबपति खरबपति इंसान मुझसे दस हजार मांग रहा है, पर वो भी बिना कुछ सोचे उसे वो दस हजार दे देता है। वेल वहां से निकल जाने के बाद में सियोंग उन पैसों की थोड़ी सी ड्रिंक करने लगता है और एक ब्रिज के नीचे बैठा होता है। मगर तभी वहां पर एक बूढ़ी औरत आ जाती है और कहती है कि बेटा मेरा काम फूल बेचने का है और काफी दिनों से फूल नहीं बिके, अगर आज रात और फूल नहीं बिकेंगे तो कल सुबह तक तो ये सारे मुरझा जाएंगे, क्या तुम मुझसे कुछ फूल खरीदना चाहोगे? तो सियोंग के पास में जितने भी पैसे बचे होते हैं वो उनसे उन फूलों को खरीद लेता है। मगर तभी सियोंग को ये पता चलता है कि उन फूलों में तो एक विजिटिंग कार्ड छिपा है और ये वैसा ही कार्ड था जब उसने गेम को स्टार्ट किया था तो उसे मिला था। उस कार्ड पर पीछे एक एड्रेस लिखा होता है और जब सियोंग उस एड्रेस पर पहुंचता है तो देख पाता है कि एक बूढ़ा शख्स काफी बीमार हालत में बेड पर पड़ा होता है।
और तभी इस कहानी का सबसे बड़ा प्लॉट रिवील होता है, जहां पर हम ये देख पाते हैं कि वो बूढ़ा शख्स और कोई नहीं बल्कि हमारे चचा होते हैं। वेल, इस सीन को देखने के बाद तो काफी सारे व्यूअर्स के नीचे से पैरों तले जमीन खिसक चुकी थी, क्योंकि इस वक्त तक तो लोगों को ये लग रहा था कि चचा तो सिर्फ एक प्लेयर थे, आखिर उनकी जान बची कैसे। मगर इन बातों का हिंट हमें काफी बार चल चुका था, जैसे कि red light green light game में आगे बढ़ना, शेप्स को लेने से पहले काफी ज्यादा सोचना, टग ऑफ वॉर खेल के अंदर काफी सारे इंस्ट्रक्शंस देना, कंचों के खेल में सामने वाले के दिमाग के साथ खेलना और साथ ही इंटरनल फाइट के वक्त ऊंची जगह पर चढ़ जाना, ये सब कुछ चचा की ही प्लानिंग थी। सियोंग उन्हें धमकाता, उनसे पूछता है कि आखिर आपने ऐसा क्यों किया, इतने सारे लोग जान से मारे गए, क्या आपको उनकी जान लेने में मजा आता है? जवाब तो आखिर आपने ऐसा क्यों किया। वहीं चचा की नजर नीचे जमीन पर पड़े एक भिखारी पर जाती है और चचा कहते हैं कि चलो एक गेम खेलते हैं, अभी साढ़े ग्यारह बज रही है और बारह बजे तक अगर उस भिखारी को मदद नहीं मिली तो मैं जीता, और अगर मिल गई तो समझ लेना तुम जीत गए। जिसके बाद में उस आधे घंटे की टाइमिंग स्टार्ट हो जाती है। यहाँ पर सियोंग भी जमीन पर पड़े उस आदमी को देख रहा होता है, जहाँ पर कई सारे लोग आते हैं मगर उसकी मदद नहीं करते। फिर चचा उसे एक बात कहते हैं कि सियोंग, क्या तुम जानते हो कि एक बहुत ही गरीब और एक अल्ट्रा रिच यानी कि बहुत ही अमीर आदमी में क्या फर्क होता है? उन दोनों में ही एक चीज कॉमन होती है, जो कि होता है इंटरेस्ट का खत्म हो जाना। गरीब आदमी के पास में पैसा ना होने की वजह से उसके सारे इंटरेस्ट खत्म हो जाते हैं और अमीर आदमी के पास में इतना पैसा होता है कि वो अपनी जिंदगी के सारे मौज और शौक पूरे कर चुका होता है, तो अब उसे ज्यादा इंटरेस्ट ही नहीं आता। और यही कॉमन चीज इस गेम को जाकर करती है। इस खेल को गरीब लोग पैसों के लिए खेलते हैं, वहीं पर अमीर लोग अपने शौक के लिए उन्हें देखते हैं। तो सियोंग कहता है सिर्फ मजे के लिए यहाँ पर आपने इतने लोगों को कुर्बान कर दिया, ये आपने सही नहीं किया। इतना ज्यादा धमकाने की वजह से चचा की डेथ वहीं पर हो जाती है और सियोंग वहां से चला जाता है, जहां पर लास्ट मोमेंट पर आकर फ्रंट मैन चचा की आंखें बंद कर देता है। इसका मतलब ये था कि चचा पर तो ऑलरेडी काफी लोगों की नजरें थी, मगर इस वक्त ये दोनों को बातें करने के लिए कुछ टाइम दिया गया था। और अब जब सियोंग सब कुछ समझ चुका था, उसे सारी सच्चाई मालूम चल गई थी कि अमीर लोग सिर्फ अपने मजे के लिए गरीब लोगों का शोषण करते हैं, तो उसने ये बात तो ठान ली थी कि अब वो गरीबों की मदद करेगा। इसलिए वो सबसे पहले जाता है सिबियोक के भाई के पास में, जो कि एक अनाथ आश्रम में होता है, और वो उसे लेकर पहुंच जाता है सांगू की मॉम के पास में, क्योंकि अब सांगू की मॉम के पास में उसका बेटा नहीं था, वहीं पर सिबियोक के भाई के पास में उसकी फैमिली नहीं थी। तो देखा जाए तो सियोंग ने इन दोनों की ही कमियां पूरी कर दी और एक बैग के साथ में उन्हें वहीं पर छोड़ गया। जब सांगू की मॉम उस बैग को खोल कर देखती है तो उसमें तो काफी सारा पैसा पड़ा होता है। वो उसे रोकती है कि बेटा सियोंग रुको, मेरी बात सुनो, मगर तब तक सियोंग काफी दूर निकल जा चुका होता है। जिसके बाद में सीन शिफ्ट होता है नेक्स्ट डे, जहां पर वो एक बार्बर शॉप में बैठा होता है। तो नाई उससे पूछता है कि सर आप बालों को किस तरीके से डिजाइन करवाना चाहेंगे। तभी उसकी नजर एक लाल बालों वाले आर्टिस्ट पर जाती है, जिसके बाद में जब वो वहां से बाहर निकलता है तो हम देख पाते हैं कि उसने अपने बालों को पिंक कलर करवा लिया होता है, और ये पिंक कलर देखा जाए तो उन्हीं गार्ड्स की ड्रेस का कलर होता है जो कि इस गेम के अंदर थे। यहाँ पर अब सियोंग ने डिसाइड किया होता है कि वो यूएस जाकर अपनी बेटी से मिलेगा। इसीलिए जब वो एयरपोर्ट जा रहा होता है तो वहीं पर उसे वो शख्स मिलता है जिसने उसे पहली बार ताक्षी खेलकर एक लाख वॉन दिए थे और ये गेम अब वो किसी और के साथ खेल रहा होता है। इस पूरे इंसिडेंस को देखकर तो सियोंग समझ जाता है कि एक साल बीतने के बाद में उन लोगों ने ये सिलसिला फिर से स्टार्ट कर दिया है, इसलिए वो इस खेल को रोकने के लिए वहां पर भागता है, मगर तब तक वो ताक्षी वाला बंदा भाग चुका होता है और जो गरीब आदमी वहां खड़ा होता है सियोंग उससे उसका कार्ड ले लेता है और कहता है कि मैं इस खेल में तुम्हें खेलने नहीं दूंगा, क्योंकि सियोंग को तो ये बात पहले ही पता थी कि जो लोग भी वहां पर जाते हैं वो मर जाते हैं, इसीलिए सियोंग उस कार्ड को अपने पास में रख लेता है। और जब वो उस नंबर पर कॉल करता है तो एक शख्स उसे कहता है कि अगर अपनी जान बचाना चाहते हो तो यूएस के लिए निकल जाओ, यहाँ पर टिकना खतरे से खाली नहीं है। मगर सियोंग कहता है कि मैं तो अब तेरा पर्दाफाश करके रहूंगा और तुम लोगों की सारी जानकारियां पब्लिक तक पहुंचाऊंगा कि आखिर तुम लोग कौन हो और यहाँ पर क्या करते हो। यानी कि अब सियोंग ने यूएस का रास्ता छोड़कर वापस अपना रुख बदल लिया होता है उन लोगों का पर्दाफाश करने के लिए। और इसी सस्पेंस के साथ में तगड़ा एपिसोड यहीं पर खत्म होता है। सो गाइज, आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज मुझे लाइक और comment करके जरूर बताइएगा। और अगर आपने मेरे पिछले एपिसोड्स और साथ ही फाइनल एपिसोड भी देख लिया है, so thank you so much guys for watching whole series of this Squid Game. इसके बाद में मैं एक और शानदार वेब सीरीज इस चैनल पर लाने वाला हूँ। सो तब तक के लिए keep watching and stay safe. मिलते हैं अगले वीडियो में।